ओम शांति। आज का हमारा विषय है कर्मयोगी फरिश्ता बनो। ब्राह्मणों का संसार छोटा सा संसार और प्यारा संसार है। हर एक ब्राह्मण के मस्तक पर भाग्य का सितारा चमक रहा है। इस भाग्य के सितारे में भगवान को पहचानने की और श्रेष्ठ भाग्य बनने की चमक है। दुनिया में कितने ही साधु संत महात्मा भगवान को न जानने के कारण नेति नेति कह करके चले गए, लेकिन ब्राह्मण परिवार की साधारण भोली भाली आत्माओं ने भगवान को जान भी लिया और पहचान भी लिया। भगवान जब धरती पर आते हैं तो साधारण तन में आते हैं और साधारण आत्माएं ही उनके बच्चे बनते हैं, उनको पहचानते हैं। भगवान को गरीब निवाज कहा गया है, अरबपति खरबपति निवाज नहीं कहा गया। बुद्धिवानों की बुद्धि अगर चाहे तो अरबपति खरबपति की बुद्धि को भी टच कर सकता है, क्या बड़ी बात है। लेकिन ड्रामा में एक कल्याणकारी नियम बना हुआ है, बूंद बूंद से ही परमात्म कार्य का तालाब भरना है, सबका भाग्य बनना है। जिन्होंने अपना तन मन धन सफल किया है वे सफलता के सितारे बन गए हैं। ब्राह्मण आत्माएं विचारवान हैं, समझदार हैं, बेचारे नहीं हैं। बाप दादा अनुभव करते हैं कि कई बच्चों के मन में एक कमजोर संकल्प उठता है और वो संकल्प ये है कि आखिर भी विनाश होना है या नहीं होना है। बाप दादा हंसते हैं कि बच्चे विनाश के बारे में सोचते हैं, इसका अर्थ ये है कि भगवान को विदाई देना चाहते हैं, क्योंकि विनाश होगा तो बाबा परम धाम लौट जाएंगे। तो एक तरफ तो बच्चे कहते हैं संगम युग हीरे तुल्य युग है, और दूसरी तरफ गोल्डन एज को याद करते हैं। बाबा ने कहा विनाश तो होगा, पर आप इंतजार क्यों कर रहे हो? दूसरा एक और विचार बच्चों के मन में आता है। कई बच्चे सोचते हैं कि अगर विनाश कल परसों में हो गया और हमने तन मन धन लगाया तो हमारा सेवा में तो यूज होगा नहीं, इसलिए थोड़ा थोड़ा हिसाब से करेंगे। इसका उत्तर भी बाबा ने बहुत सुंदर दिया। बाबा ने कहा कि मान लीजिए आपने सेवा में तन समर्पित किया, मन के द्वारा शुद्ध वाइब्रेशन फैला करके दुनिया में शुद्धि को बढ़ाया और जो भी धन है वो भी सेवा में लगा दिया। लेकिन सोचो धन किसके प्रति लगाया? बाप दादा के प्रति लगाया ना, तो बाप दादा तो अविनाशी हैं। दुनिया का विनाश भले ही हो, लेकिन बाप दादा तो सदा थे, सदा हैं और सदा रहेंगे। अगर आपने अपना धन एक घंटे पहले भी सफल किया, विनाश से एक घंटे पहले भी अविनाशी खजाने में बाप दादा के पास जमा कराया, तो उसका पदम गुणा फल आपके खाते में जाएगा ही जाएगा। अगर सच्चे दिल से किया है तो एक के बदले पदम देने के लिए भगवान बंधायमान है। अगर दिखावे से किया है, मजबूरी से किया है, देखा देखी किया है, तो पूरा नहीं मिलेगा। मिलेगा जरूर, क्योंकि दाता को दिया है ना, इसलिए अधिक सोचो नहीं। और कई बच्चों के मन में एक संकल्प और भी आता है कि इतने मकान बन रही हैं, सेवा के इतने प्लान बन रही हैं, विनाश का तो कहीं कोई चिन्ह दिखाई नहीं देता है। तो इसका उत्तर भी बाप दादा ने बहुत सुंदर दिया कि चिन्ह कभी भी दिखाई नहीं देगा, क्योंकि अचानक होना है।
एक घंटे पहले भी पता नहीं पड़ेगा। तो चिन्ह देखने के आधार पे अलबेले मत हो जाना, हमेशा एवर रेडी रहना। बाबा ने कहा कि ऐसे तो आप दुनिया के लोगों को चैलेंज करते हो कि सेकंड में जीवन मुक्ति, तो आप स्वयं को जीवन मुक्त स्थिति में स्थित क्यों नहीं करते? समय का इंतजार मत करो, समय आपका इंतजार कर रहा है। समय आपकी रचना है, आपके ऑर्डर से चलने वाली रचना। आप तो रचयिता हो, तो रचयिता अपनी रचना का इंतजार करे, ये शोभा नहीं देता है। संपूर्णता का इंतजाम करो, इंतजार मत करो। बाबा ने कहा कि कई बच्चों के खेल देख करके बाबा को हंसी आती है। अभी तक भी कई बच्चे बातों रूपी खिलौनों से खेलते रहते हैं और इन छोटी-छोटी बातों को अपनाना अर्थात अपना समय गंवाना। भिन्न भिन्न संस्कार की बातें, चलन की बातें, ये बातें तो संपूर्णता के मंजिल के साइड सीन्स हैं। इन बातों को देख करके रुकना, सोचना, प्रभाव में आना, समय गंवाना, सुनना, सुनाना, वायुमंडल बनाना, ये संपूर्णता की मंजिल से दूर कर देगा। बच्चे बाप समान बनने का शुभ संकल्प रखते हैं, मेहनत भी करते हैं, पर रुकावट आ जाती है। क्यों? क्योंकि दो आंखें हैं, दो कान हैं और एक मुख है। तो आंखों से ना चाहते हुए भी देख लेते हैं, कानों से सुन लेते हैं और मुख से बोल लेते हैं। तो बाप दादा कहते हैं, एक स्लोगन याद रखो, देखते हुए भी नहीं देखना, सुनते हुए भी नहीं सुनना, सुनते हुए भी सोचना नहीं, सुनते हुए भी अंदर नहीं ले जाना, सुनते हुए भी बाहर फैलाना नहीं। जैसे दिन प्रतिदिन पुराने शरीर के हिसाब किताब चुकतू होते रहते हैं, ऐसे ही पुराने स्वभाव संस्कार और भीतर दबी हुई पुरानी बीमारियां भी बाहर निकलनी है और खत्म होनी है।
इसलिए ये नहीं सोचो कि पता नहीं नई नई बातें निकल रही हैं, ये तो खत्म होने का समय है। बाप दादा कहते हैं ये नई नई बातें अभी सदा काल के लिए खत्म होने के लिए निकल रही हैं। मुंझो नहीं, मौज में रहो, घबराओ नहीं, डरो नहीं। ये आपका पेपर है, तो इस पेपर में पास विद ऑनर हो जाओ। आपकी सहन शक्ति का, समाने की शक्ति का, निर्णय शक्ति का, सामना करने की शक्ति का पेपर है। क्या दस साल पहले वाला ही पेपर आएगा क्या? पेपर भी तो नया आएगा। क्या एमए की पढ़ाई में बीए वाला ही पेपर आता है? पढ़ाई ऊंची हो जाएगी तो पेपर भी तो दूसरा आएगा ना। इसलिए पास हो जाओ, मुंझो नहीं, डरो नहीं। और पास होने के लिए बाप दादा बहुत सहज साधन बताते हैं। एक तो बाप दादा के पास रहो और दूसरा जो भी ऐसा वैसा दृश्य आए उसको पास करो। तो पास रहना है, पास करना है और पास हो जाना है। एक पास शब्द को याद रखो। बातें तो नई नई आनी है, लेकिन उन बातों को देख करके दिल शिकस्त नहीं होना है। देखो, जब कोई भी बात आती है तो उसको छोटा कर देना या बड़ा कर देना ये अपने आप के ऊपर है। अगर हम चाहें तो बात को छोटा कर लें, चाहे तो बड़ा कर लें। जो छोटी बात को बड़ा करता है उसके लिए लौकिक दुनिया में भी कहते हैं ये तो रस्सी को सांप बनाने वाला है। सिंधी भाषा में कहते हैं नोरी को नाग बनाने वाला है। तो बातों को देख करके घबराओ मत, छोटी बात को बड़ा नहीं करो, लेकिन बड़ी बात को छोटा कर दो। आप सब बच्चे ब्रह्मा कुमार कुमारी कहलाते हो, क्योंकि आप ब्रह्मा के बच्चे हो और ब्रह्मा से तो आपका बहुत प्यार है। तो ब्रह्मा बाबा इस समय कहाँ है, किस स्टेज में है? वो तो इस समय फरिश्ता रूप में है। तो ब्रह्मा बाप से प्यार माना फरिश्ता रूप से प्यार। बिंदु रूप बनना तो थोड़ा सा मुश्किल लगता है, लेकिन फरिश्ता बनना तो मुश्किल नहीं लगता ना।
फरिश्ता बनना बिंदु बनने से बहुत सहज है। बाप दादा ने सुना है कि आजकल साइंस वालों ने एक रोबोट बनाया है जो लाइट से चलता है और बहुत तेज गति से काम करता है। तो आप बच्चे साइंस की शक्ति से रोबोट को तेज गति से काम करते हुए देखते हो, सुनते हो। बाप दादा पूछते हैं क्या साइलेंस की शक्ति से, साइलेंस की लाइट से आप काम नहीं कर सकते? क्या रूहानी रोबोट की स्थिति नहीं बना सकते? बना सकते हो। और उस स्थिति को कहेंगे कर्मयोगी फरिश्ता स्थिति। तो बाप दादा हर बच्चे को चलते फिरते कर्मयोगी फरिश्ता स्थिति में देखना चाहते हैं। सुबह जब उठते हो, बाप दादा से मिलन मनाते हो और रिहान करते हो, वरदान लेते हो, तो जो चाहे सो करो, लेकिन जब अमृत वेले उठ के बाप दादा के सम्मुख जाते हो ना, तो कर्म योगी फरिश्ता भव का वरदान ले लो और सारा दिन काम काज करते कर्म योगी फरिश्ता बन करके रहो। इसमें चलते फिरते फरिश्ता, डबल लाइट, लाइट के शरीर में रह करके कर्म में आओ। बोलो तो भी फरिश्ता, चलो तो भी फरिश्ता। बाप दादा कहते हैं विनाश अचानक होगा, एक घंटे पहले भी बाप दादा अनाउंस नहीं करेगा, नहीं करेगा, नहीं करेगा, क्योंकि अनाउंस ही कर दे तो फिर अचानक क्या हुआ, अगर पहले से बता ही दे तो फिर पेपर क्या हुआ, फिर नंबरवार कैसे बनेंगे, फाइनल सर्टिफिकेट जो मिलेगा, पास विद ऑनर जो होंगे वो तो अचानक के आधार पर ही होंगे ना। तो बाप दादा कहते हैं बस एक काम करो, बाप को फॉलो करो। ब्रह्मा बाप से बहुत प्रेम है ना, तो ब्रह्मा बाप समान बनना क्या मुश्किल है। बाप दादा ने देखा कि विदेशियों का ब्रह्मा बाप से बहुत प्रेम है, देखा भी नहीं है, लेकिन भीतर की आंख से पहचाना है, इसलिए ब्रह्मा बाप बहुत बहुत बधाई देते हैं। भारत में भी ऐसे गोप गोपियां बहुत हैं जिनकी ऐसी ऐसी कहानियां हैं, अगर सुन लें तो बड़े बड़े मिनिस्टर भी आंसू बहा दे।
लेकिन वो अपनी कहानियां गुप्त रखते हैं, इतना सुनाते नहीं हैं। विदेशियों की कहानियां बाप दादा ने सुनी है, तो बाप दादा इस ब्रह्मा बाप के प्यार के लिए विदेशियों को बहुत बहुत मुबारक देते हैं और इसलिए कहते हैं बाप को फॉलो करो, अभी कर्म योगी फरिश्ते बनो। ओम शांति।